नमस्कार दोस्तों, the Krishi Chaupal के मौसम समाचार में आपका स्वागत है। अगले 24 से 48 घंटों के दौरान देश के कई राज्यों में दस्तक देगा एक चक्रवाती तूफान, जिसके चलते देश के कई राज्यों में जो है अगले 24 से 48 घंटों के दौरान तेज आंधी तूफान और बारिश का नया दौर शुरू होने वाला है। मौसम विभाग ने इसे लेकर येलो अलर्ट भी जारी कर दिए है। आपको बताएँगे दोस्तों, अगले 24 से 48 घंटों के दौरान देश के कौन कौन से राज्यों में कहां कहां पर मौसम विभाग ने तेज आंधी तूफान के साथ जो है बारिश के आसार जताए हैं। इसलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक पूरा जरूर देखिएगा। मौसम विभाग ने जानकारी दी कि बंगाल की खाड़ी में एक भयंकर तूफान आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, बंगाल की खाड़ी में एक नया दबाव प्रणाली विकसित होगा, जिसके बाद एक नया तूफान जो है सक्रिय होने वाला है, जिसे लेकर मौसम वैज्ञानिकों ने अभी कुछ घंटे पहले ही जो है एक नया बुलेटिन जारी कर दिया है। मौसम विभाग ने जानकारी दी कि कम दबाव का क्षेत्र मानसून को अंडमान सागर और उससे सटे बंगाल की खाड़ी के ऊपर आगे बढ़ने में मदद करेगा। हालाँकि इसके केरल में मानसून की शुरुआत पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। इस मौसम पैटर्न के बाद में चक्रवात में बदलने की संभावना है, क्योंकि दोस्तों मई को चक्रवात निर्माण का महीना भी माना जाता है। यह चक्रवात में तब्दील होगा और अभी जो है यदि यह चक्रवात बनता है तो देश के कई राज्यों में यह भारी बारिश और तेज तूफान लेकर आ सकता है। मौसम विभाग की माने तो इस चक्रवाती तूफान की वजह से पश्चिमी बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना समेत देश के कई राज्यों में जो है काफ़ी प्रभाव पड़ेगा। बंगाल की खाड़ी में एक नया चक्रवाती तूफान जो है यहाँ पर अब सक्रिय होने वाला है और 23 मई के आसपास यह तूफान का रूप ले सकता है, जिसे देखते हुए मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है। वहीं देश के कई राज्यों में अब भीषण गर्मी का कहर जारी है, लेकिन उसी बीच जो है 23 मई से देश के कई राज्यों में तेज आंधी के साथ बारिश का दौर शुरू हो जाएगा और जो है गर्मी से राहत मिलने की जो संभावना है वो देखी जा रही है। मौसम विभाग ने भीषण गर्मी की चपेट में उत्तर भारत, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा और आसपास के क्षेत्रों में जो है सीवियर हीट वेव को लेकर अलर्ट जारी कर दिया है। भारत के अधिकतर राज्यों में इन दिनों भयंकर गर्मी जो है पड़ रही है। देश के कई इलाकों में हीट वेव की चपेट में आ चुके हैं। मौसम विभाग की माने तो अगले दो दिनों के दौरान दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में गंभीर लू का अलर्ट जारी किया गया है। तो वहीं मौसम विभाग ने दक्षिणी तेलंगाना, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और उड़ीसा में गरज चमक के साथ बारिश और आंधी तूफान की चेतावनी दी है। देश की राजधानी दिल्ली इस समय हीट वेव की चपेट में है। मौसम विभाग के मुताबिक दिल्ली में तेईस मई तक जो है सीवियर हीट वेव चलने को लेकर अलर्ट जारी किया गया है और इस दौरान जो है तेज गर्म हवाएँ चलेगी। दिन का तापमान 45 डिग्री सेल्सियस के पार जाएगा। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान तेलंगाना, कर्नाटक, आंतरिक तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश, लक्षद्वीप और उड़ीसा के कुछ हिस्सों और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जो है हल्की से मध्यम बारिश और गरज के साथ भारी बारिश देखने को मिल सकती है। तो वहीं दक्षिणी छत्तीसगढ़, सिक्किम, पूर्वोत्तर भारत, उत्तरी छत्तीसगढ़, दक्षिणी कोंकण, गोवा और दक्षिणी मध्य महाराष्ट्र में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना जताई गई है। और इसके अलावा पश्चिमी हिमालय, विदर्भ, मराठवाड़ा, दक्षिणी मध्य प्रदेश और गुजरात में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना जताई गई है। पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, राजस्थान और मध्य प्रदेश में जो है तापमान बढ़ सकता है। गुजरात, राजस्थान, पंजाब के कुछ हिस्सों और हरियाणा में जो है लगातार दो दिन तक लू चलने की चेतावनी मौसम विभाग ने जारी की है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक दक्षिणी तमिलनाडु तट पर समुद्र तल से डेढ़ किलोमीटर दूर एक परिसंचरण बना हुआ है और उससे सटे दक्षिणी तमिलनाडु पर एक चक्रवाती जो है घेरा बना हुआ है, जिसकी वजह से देश में भारी बारिश और आंधी तूफान देखा जा सकता है, जिसकी वजह से देश के कई राज्यों में अगले 24 से 48 घंटों के दौरान जो है भारी बारिश और आंधी तूफान देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, एक नया चक्रवाती तूफान जो है सक्रिय हो रहा है, जिसकी वजह से देश के कई राज्यों में चक्रवाती तूफान देखने को मिलेगा। मौसम विभाग ने अगले दो से तीन दिनों के दौरान पश्चिमी भारत के मैदानी इलाकों में जो भविष्यवाणी जारी की है, उसके अनुसार लगातार अगले दो से तीन दिनों तक जो है गर्मी का दौर देखने को मिलेगा और 23 मई के बाद जो है गर्मी से कुछ राहत मिलने की उम्मीद मौसम विभाग ने जताई है। दिल्ली, हरियाणा, पंजाब और पश्चिमी राजस्थान में भयंकर लू को लेकर रेड अलर्ट जारी किया गया है। उत्तर पश्चिमी भारत में प्रचंड गर्मी का दौर जारी है। मौसम विभाग ने आज भी देश के ज़्यादातर जो हिस्से हैं वहां पर तापमान 45 से सैंतालीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का अनुमान जताया है। खास तौर पर दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान व उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा गर्मी देखने को मिलेगी। अगले दो से तीन दिनों के दौरान पश्चिमी भारत के मैदानी इलाकों में भीषण गर्मी पड़ेगी। पूर्व और मध्य क्षेत्र में तीन दिनों तक ऐसी स्थिति बनी रहेगी। दिल्ली, हरियाणा, पंजाब और पश्चिमी राजस्थान में लू चलने को लेकर रेड अलर्ट भी जारी किया गया है। पूर्वी राजस्थान, उत्तर प्रदेश और बिहार के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है और साथ ही नवजात बच्चों और बुजुर्गों की जो है विशेष ख्याल रखने की सलाह दी है। उत्तर प्रदेश, बिहार व पश्चिमी राजस्थान में दो से तीन दिनों तक अत्यधिक गर्मी की चेतावनी मौसम विभाग ने जारी की है। लगभग 20 जगहों पर तापमान 45 से सैंतालीस डिग्री के पार जाने की संभावना जताई है। दिल्ली में दूसरे दिन भी भीषण गर्मी पड़ रही है और अधिकतम तापमान तिरालीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। आईएमडी ने जानकारी दी कि दिल्ली के साथ हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, गुजरात और मध्य प्रदेश में कम से कम 20 जगहों पर तापमान 45 डिग्री सेल्सियस जो है अब पहुंच सकता है, जिसे लेकर अलर्ट भी जारी कर दिया है। मौसम विभाग ने जानकारी दी कि राजस्थान के जैसलमेर, बाड़मेर और आसपास के कई इलाकों में गंगानगर, पिलानी में तापमान जो है छियालीस डिग्री सेल्सियस से भी पार जाएगा। तो वहीं पिछले 24 घंटों के दौरान जो है आगरा में ताजमहल सबसे गर्म इलाका रहा। मौसम विभाग के मुताबिक यहाँ पर अधिकतम तापमान जो है सैंतालीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। उत्तर पश्चिमी भारत में लोग जो है लू से झुलस रहे हैं तो दक्षिणी भारत में लोग बारिश और तेज आंधी तूफान से परेशान हैं। यहाँ पर लगातार बाढ़ का सिलसिला बना हुआ है। आईएमडी ने केरल के कई जिलों में अगले दो दिनों के दौरान जो है भारी बारिश को लेकर ऑरेंज अलर्ट भी जारी कर दिया है। केरल के तिरुवनंतपुरम, कोल्लम, अलपुरा, कोट्टामल, त्रिशूर, पलक्कड़, कोझिकोड और वायनाड में जो है मौसम विभाग ने भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट भी जारी कर दिए है। राज्य के कई जिलों में भारी बारिश की वजह से जो है बाढ़ के हालात पैदा हो चुके हैं। मौसम विभाग ने सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि दक्षिणी पश्चिमी मानसून अभी सामान्य गति से आगे बढ़ रहा है और अगले दो दिनों के दौरान जो है दक्षिणी अंडमान सागर, दक्षिणी पूर्वी बंगाल की खाड़ी और निकोबार द्वीप समूह के कुछ हिस्सों में पहुंचने की संभावना है। मौसम विभाग ने बताया कि दक्षिणी भारत में 23 मई तक मूसलाधार बारिश भी होगी। इस दौरान अगले दो से तीन दिनों के दौरान अधिकांश इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की गई है। मौसम विभाग ने बताया कि आने वाले दो से तीन दिनों के दौरान लगातार सूर्य की तपस रहेगी। दिल्ली, उत्तर प्रदेश में भीषण गर्मी लगातार परेशान कर सकती है। मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों के दौरान उत्तर पश्चिमी भारत के मैदानी इलाकों में गंभीर लू की स्थिति बनी रहने के आसार जताए हैं, तो वहीं अगले तीन दिनों के दौरान पूर्वी और मध्य भारत में हीट वेव चलेगी।